हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विकास। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे सैमसंग के फ़ोन में हम ऐप्स हाइड कैसे करें। मैं यहाँ पे अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को हाइड करने वाला हूँ, तो प्ले स्टोर मेरे फ़ोन में ये रहा। प्ले स्टोर और व्हाट्सएप को हाइड करूँगा। तो इसके लिए आपको जो होम स्क्रीन है उस पर लॉन्ग प्रेस करना है, आपको मिलेगा सेटिंग्स, इस पर टच करना है, ऐसा पेज आएगा। यहाँ आपको मिलेगा हाइड ऐप्स। अगर आपको ये पेज यहाँ से नहीं मिल रहा, दिक्कत आ रही है, तो सिंपल सेटिंग्स में जाइए, अपने फ़ोन की सेटिंग्स को ओपन करिए। तो यहाँ पे सेटिंग्स ये रहा, आपको यहाँ मिलेगा होम स्क्रीन, इस पर टच करिए, आपको यहाँ मिल जाएगा हाइड ऐप्स। तो कहीं से भी आइए, सेम तरीका है। हाइड ऐप्स पे आते हैं, जो एप्लीकेशन आपको हाइड करना है वो सिलेक्ट करिए। मैं यहाँ पे व्हाट्सएप और प्ले स्टोर का करूँगा, तो व्हाट्सएप सिलेक्ट करता हूँ मैं दोनों, और प्ले स्टोर पर है ये रहा। डन ऑप्शन पे टच करते हैं और ये हाइड हो गए। अब देख सकते हो यहाँ मेन्यू में नहीं है प्ले स्टोर और व्हाट्सएप भी नहीं है। अब देखना कैसे बताता हूँ। तो सैमसंग में थोड़ा सा अलग तरीका है। तीन डॉट पे टच करिए, मेन्यू में आके आपको मिलेगा सेटिंग्स, फिर से वहीं जाइए और यहाँ पे हाइड ऐप्स आपको यहाँ पे अनहाइड मिल जाएंगे। या आप लॉन्ग प्रेस करिए, यहाँ पे सेटिंग पे आइए और हाइड ऐप्स में जाके आप अनहाइड कर सकते हो। तो शायद आप समझ गए होंगे। तो वैसे कोई तरीका नहीं है कि आप अनहाइड यानी टू फिंगर करके या कोई कोड डाल के आप देख सको, आपको उसे अनहाइड करना पड़ेगा। ये प्रॉपर तरीका है कि वो एप्लीकेशन हाइड हो जाएगा तो आप उसे यूज़ ना करें, ऐसा है। शायद आप समझ गए होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।